जय हिंद साथियों, मैं हूं अरुण कुमार। आज हम बात करेंगे अयोध्या में जो नवनिर्मित श्री राम मंदिर है उसके विषय के बारे में, जो कि नागर शैली में बनाया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो नवनिर्मित श्री राम मंदिर अयोध्या में बनाया जा रहा है, ये नागर शैली का एक मंदिर है। इस मंदिर में नागर शैली के साथ साथ कुछ द्रविड़ शैली की भी विशेषताएं हैं। तो कौन-कौन सी विशेषताएं नागर शैली की हैं और द्रविड़ शैली की क्या विशेषताएं हैं, ये सब बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा, बहुत सी जानकारियाँ आपको मिलेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये जो हमारा भारत का मैप आप देख रहे हैं, इस मैप में यहाँ पे आप देख पाएंगे ये हिमालय पर्वत है और यहाँ पर है विंध्याचल रेंज। हिमालय पर्वत से लेके विंध्याचल पर्वत के बीच में जो मंदिरों का निर्माण किया जाता है वो विशेषतया नागर शैली में किया जाता है। इसे उत्तर भारत की मंदिर निर्माण शैली या नागर शैली भी इसी को कहा जाता है। अयोध्या यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, और यहीं पर निर्माण किया जा रहा है नवनिर्मित श्री राम मंदिर का अयोध्या में निर्माण किया जा रहा है। अगर हम विंध्याचल से लेके और कृष्णा नदी तक बात करें, विंध्याचल पर्वत से लेके कृष्णा नदी तक जो कि दक्षिण भारत में बहती है, वहाँ पर जो मंदिरों का निर्माण किया जाता है इस क्षेत्र में, उसे बेसर शैली कहते हैं, बेसर शैली। और कृष्णा नदी से लेके दक्षिण भारत में जो मंदिर हैं, विशेष विशेष रूप से कृष्णा नदी के क्षेत्र में और कावेरी नदी के क्षेत्र में जो मंदिर पाए जाते हैं वो द्राविड़ शैली के मंदिर कहलाते हैं। नागर शैली के मंदिरों की अलग विशेषताएं होती हैं, द्राविड़ शैली के मंदिरों की अलग विशेषताएं होती हैं। नागर शैली और द्राविड़ शैली के मंदिरों की विशेषताओं का मिश्रित रूप ही बेसर शैली होता है, जिसमें दोनों ये दोनों विशेषताएं पाई जाती हैं। तो आज की वीडियो में हम नागर शैली के मंदिरों की क्या विशेषताएं होती हैं इस बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, अगर मैं आपको मुख्य रूप से बताने की कोशिश करूं एग्जाम्पल, तो नागर शैली के मंदिर का एग्जाम्पल जो है वो देवगढ़ में विष्णु मंदिर है उत्तर प्रदेश के अंदर, जिसे दशावतार मंदिर भी कहा जाता है, जो कि गुप्त काल में गुप्त शासकों के द्वारा जिसका निर्माण किया गया था। ये एग्जाम में पूछा जाता है। द्रविड़ शैली के मंदिर की अगर मैं बात करूं तो आपको मीनाक्षी मंदिर मिलेगा। मदुरई में एक मंदिर है मीनाक्षी मंदिर, बहुत फेमस मंदिर है। और चोल राजाओं द्वारा, राजा राजा वन द्वारा बनाया गया एक मंदिर बृहदेश्वर मंदिर जो है वो भी जो है वो द्रविड़ शैली का मंदिर है। ये दोनों दक्षिण भारत के बहुत फेमस मंदिर हैं। अगर हम बेसर शैली के मंदिरों की बात करें तो बादामी के मंदिर जो चालुक्य राजाओं ने बनवाए थे और पापनाथ के मंदिर जो हैं वो बेसर शैली के मंदिर हैं। बेसर शैली के मंदिरों का निर्माण मुख्य रूप से चालुक्य राजाओं के द्वारा किया गया था। तो इस तरह से हम इनको एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताए। आज के वीडियो का हमारा मुख्य टॉपिक है अयोध्या में नवनिर्मित श्री राम जी का जो भव्य मंदिर है वो नागर शैली का मंदिर है, उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, मतलब नागर शैली के मंदिर की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो देखिए, नागर शैली का जो मंदिर होता है वो सबसे पहले एक चबूतरे के ऊपर बनाया जाता है। चबूतरा एक ऊंचा उठा हुआ स्थान होता है, आम बोलचाल की भाषा में इसे हम चबूतरा कह सकते हैं, लेकिन नागर शैली की भाषा में इसको हम कहते हैं जगती।
या अधिष्ठान या पीठ। जगती, अधिष्ठान या पीठ जो है ये उस ऊंचे हुए ऊंचे उठे हुए स्थान के नाम है जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में चबूतरा कहते हैं, जिसके ऊपर मंदिर का निर्माण किया जाता है। नागर शैली की प्रथम विशेषता यही है, जगती, अधिष्ठान या पीठ। सीधा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जगती, अधिष्ठान या पीठ क्या होता है। तो जगती, अधिष्ठान या पीठ ऊंचा आधार होता है जिस पर मंदिर का निर्माण किया जाता है। और श्री राम मंदिर जो बनाया जा रहा है अयोध्या में, उसमें इस जगती की ऊंचाई यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये जो है ये ऊंचा उठा हुआ स्थान जो आप देख रहे हैं चबूतरे नुमा, ये जगती है। इस जगती की ऊंचाई जो है साढ़े सोलह फीट है। इस जगती के ऊपर ही मंदिर का निर्माण किया जा रहा है और इस जगती की ऊंचाई श्री राम मंदिर में जो है साढ़े सोलह फीट है। दूसरी विशेषता यह होती है कि जो जगती होती है, ऊंचा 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 उठा हुआ स्थान जो है अधिष्ठान, इसमें या तो एक तरफ से मंदिर में प्रवेश करने की सीढ़ियाँ होती हैं या तीन तरफ से मंदिर में प्रवेश करने की सीढ़ियाँ होती हैं। मंदिर के पीछे की तरफ से मंदिर में प्रवेश करने की सीढ़ियाँ नहीं होती। तो मंदिर में प्रवेश करने की सीढ़ियाँ एक तरफ से भी हो सकती हैं या तीन तरफ से भी। इस तरह से आप देख सकते हैं श्री राम मंदिर का जो निर्माण किया जा रहा है अयोध्या में, उसमें आप देख सकते हैं कि तीन तरफ से मंदिर के अंदर पहुंचने का के लिए सीढ़ियाँ हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से भी आप देख सकते हैं और दूसरी तरफ से भी इसमें मंदिर में के अंदर पहुँचने की सीढ़ियाँ हैं। तीन तरफ से इसके अंदर मंदिर में मंदिर के अंदर पहुँचा जा सकता है। जगती में तीन तरफ से सीढ़ियाँ बनी हुई हैं जो नवनिर्मित हैं, जिसका निर्माणाधीन ये मंदिर है। इसके बाद जो नागर शैली की दूसरी व्यवस्था हो, दूसरी विशेषता होती है वो होता है गर्भगृह। गर्भगृह, जैसा कि आप इस मंदिर में मैंने फ़ोटो बनाया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो मुख्य कमरा है इसको कहते हैं गर्भगृह। और मुख्य कमरा या गर्भगृह के अंतर्गत जो होती है, जो उस मंदिर के भगवान होते हैं, उस मंदिर के देवता की जो मूर्ति होती है उनकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, यानी मूर्ति यहीं पर स्थापित होती है। देखिए प्राण प्रतिष्ठा, जैसा कि श्री राम मंदिर अयोध्या में जो निर्मित है, वहाँ पर भगवान राम की मूर्ति की जो प्राण प्रतिष्ठा है वो 22 जनवरी को होने वाली है। प्राण प्रतिष्ठा का मतलब ये होता है कि मूर्ति के अंदर जीवन को फूंक देना, यानी उस दिन से उस मंदिर में भगवान, उस मूर्ति में श्री राम का या भगवान का वास माना जाता है, उसे कहते हैं प्राण प्रतिष्ठा। तो ये जो गर्भगृह होता है, मुख्य कमरा जो होता है जिसके अंदर भगवान की मूर्ति स्थापित होती है, उसी को गर्भगृह कहते हैं। और गर्भगृह जो है ये नागर शैली की एक विशेषता है, मंदिर के अंदर एक मुख्य कमरा होता है जहाँ पर मुख्य देवता की प्राण प्रतिष्ठा होती है। उसके बाद तीसरी व्यवस्था, तीसरी विशेषता होती है नागर शैली की शिखर। शिखर देखिए ये शिखर अब बना हुआ है। मैं यहाँ पे आपको अयोध्या, श्री राम मंदिर अयोध्या में आपको दिखा देता हूँ मुख्य कमरा कहाँ है। देखिए यहाँ से सीधा नहीं देख पाएंगे आप, लेकिन यहाँ पर इस शिखर, ये शिखर है, ये आप शिखर देख सकते हैं और शिखर के नीचे ही होगा मुख्य कमरा जहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होगी मुख्य देवता की, यानी श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा यहीं पर मुख्य कमरे में होगी। उसके ऊपर ये शिखर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये मुख्य कमरा है, ये मुख्य कमरा है और इसके ऊपर है शिखर, ये शिखर है। अब शिखर क्या होता है? तो शिखर होता है जो गर्भगृह मुख्य कमरा है उसके ऊपर जो रेखीय छत आप देख पा रहे हैं ये वाली, इसको कहते हैं हम शिखर, शिखर, ठीक है।
गर्भगृह के ऊपर जो रेखीय छत होती है उसे शिखर कहा जाता है। और यहाँ पे विशेषता वाली बात यह है कि गर्भगृह के ऊपर कोई छत नहीं होती, यहाँ पे कोई छत नहीं है, यानी कि आप नीचे गर्भगृह में खड़े के ऊपर देखेंगे तो आपको सीधा ये वाला भाग दिखा देगा, जहाँ पर ये जो रेखीय जो रेखीय छत है वो जाकर मिल जाएगी। मतलब नीचे से सीधा यहाँ तक देख सकते हैं, यहाँ बीच में कोई भी छत नहीं होती है, इसलिए मैंने इसको क्रॉस किया हुआ है। ये नागर शैली की विशेषता है। गर्भगृह की जो रेखीय छत है ये तीन प्रकार की हो सकती है, रेखा प्रसाद, फस, फमसाना और वल्लभी। तीन प्रकार की छत होती हैं, कौन कौन सी? रेखा प्रसाद, फमसाना और वल्लभी। यहाँ पर जो श्री राम मंदिर में आप देख पा रहे हैं ये रेखा प्रसाद है, ये रेखा प्रसाद शिखर है। रेखा प्रसाद शिखर क्या होता है इसके बारे में आपको बताता हूँ। तो देखिए रेखा प्रसाद शिखर में क्या होता है, दीवारें धीरे धीरे अंदर की तरफ झुकती हैं और ऊपर वक्र बनाकर मिल जाती हैं। मतलब दीवारें जो हैं, जो गर्भगृह के ऊपर की दीवारें हैं वो धीरे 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 झुकेंगी, धीरे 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 झुकेंगी और ऊपर वक्र बनाकर अचानक से मिल जाएंगी। इसको कहते हैं हम रेखा प्रसाद प्रकार का शिखर। दूसरा शिखर होता है फमसाना। उसमें क्या होता है, ऊपर की तरफ रेखीय झुकाव होता है, सीधा रेखीय झुकाव होता है, मतलब धीरे धीरे झुकाव ना होकर के सीधा रेखीय झुकाव होता है, यानी इस तरह से एक ट्रायंगल की त्रिभुजाकार संरचना बन जाती है जो कि नीचे से चौकोर होती है। रेखा प्रसाद में भी जो संरचना है वो नीचे से चौकोर होती है और फमसाना में भी जो नीचे से संरचना है, यानी गर्भगृह की जो मुख्य गर्भगृह है उसकी जो छत है ये वाली छत नहीं है विशेष रूप से, ये गर्भगृह का आकार आप कह सकते हैं, ये चौकोर होता है, यहाँ पर भी चौकोर होता है। रेखा प्रसाद में दीवारें धीरे धीरे अंदर की तरफ झुकती हैं और ऊपर जाके वक्र बना लेती हैं, जबकि फमसाना में सीधा रेखीय झुकाव होता है और त्रिभुजाकार आकृति का निर्माण हो जाता है। फमसाना को बस बनाना आसान होता है रेखीय प्रसाद के मुकाबले, इसलिए आप देख पाएंगे उत्तर भारत में अधिकतर मंदिरों में जो है फमसाना बना होता है। रेखा प्रसाद को बनाना थोड़ी जटिल प्रक्रिया होती है। तीसरे प्रकार की जो जो हमारी शिखर है वह है वल्लभी प्रकार का शिखर। वल्लभी प्रकार के शिखर में क्या है, नीचे आयताकार गर्भगृह होता है। यहाँ पर हम देख पा, पा रहे थे कि जो गर्भगृह था वो चौकोर था और रेखा प्रसाद में भी गर्भगृह चौकोर था, लेकिन फमसाना में, वल्लभी में क्या है, जो गर्भगृह है वो आयताकार हो जाता है और उस आयताकार गर्भगृह के ऊपर वक्राकार छत होती है। जैसे कि आयताकार गर्भगृह है और इसके ऊपर एक वक्राकार छत है, मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं जैसे कि ट्रेन का डब्बा होता है ना, रेल का, रेलगाड़ी का डब्बा, कुछ इस प्रकार की संरचना होती है, तो होती है वल्लभी प्रकार की शिखर। इस प्रकार के शिखर बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। मुख्य रूप से आपको फमसाना और रेखा प्रसाद प्रकार के शिखर नागर शैली के मंदिरों में दिखाई देते हैं। श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में जो मंदिर निर्मित है उसमें जो है रेखा प्रसाद प्रकार का शिखर है। चौथी विशेषता जो आती है नागर शैली मंदिरों की, उसमें होता है आमलक। देखिए आमलक, नागर शैली में इसको आमलक कहा जाता है और द्राविड़ शैली में इसको कहा जाता है विमान। दोनों में अलग अलग विशेषताएं हैं, लेकिन आमलक और विमान जो है, आमलक जो है नागर शैली का शब्द है और विमान जो है वो द्रविड़ शैली का शब्द है। आमलक क्या होता है? शिखर के ऊपर नाली युक्त आधार होता है। देखिए ये शिखर है और शिखर के ऊपर कुछ इस तरह से एक आधार रख देते हैं और उसमें छोटी छोटी नालियाँ कटी हुई होती हैं, नालियाँ बनी होती हैं, रेखीय आकृति बनी होती है, तो इसको हम कहते हैं आमलक। जबकि अगर द्रविड़ शैली में देखेंगे तो ये संरचना इस तरह की ना होके कुछ इस तरह की संरचना होती है, कुछ आयताकार, उसके ऊपर छोटा, उसके ऊपर और छोटा और उसके ऊपर और छोटा, इस तरह की आकृति बनी होती है। तो नागर शैली के मंदिरों में आपको दिखाई देगा आमलक और द्राविड़ शैली के मंदिरों में दिखाई देता है आपको विमान। ये मंदिर के ऊपर होता है। नागर शैली में मंदिर के ऊपर क्या होता है? आमलक होता है। एक नाली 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 के आकार की संरचना होती है गोलाकार, जो मंदिर के शिखर के ऊपर होती है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में जो मंदिर निर्मित है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आमलक। ये एक आमलक है। आप डाउनलोड करके और भी मंदिर की फ़ोटो देखेंगे नागर शैली के, उसको बड़ा करके देखेंगे तो आपको आमलक यहाँ पे दिखाई देगा। ये है आमलक। ये जो आमलक आधार रखा हुआ है शिखर के ऊपर, ये आमलक है। पांचवी विशेषता जो है नागर शैली के मंदिर की वो है कलश। क्या विशेषता है? कलश। चलिए कलश के बारे में जानते हैं कि कलश क्या होता है। कलश क्या होता है कि आमलक के ऊपर गोल आकार का जैसे कलश होता है, लोटा होता है ना, कलश, कलश लोटा को कलश बोलते हैं, तो बड़े आकार का लोटा नुमा आकृति कलश के जैसी आकृति होती है, आमलक के ऊपर रखी हुई होती है। तो आमलक के ऊपर जो आकृति होती है उसे कहते हैं कलश। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं जैसे ये आमलक है, इस आमलक के ऊपर कलश होगा। किसमें? नागर शैली के मंदिर में। आमलक के ऊपर क्या होगा? कलश। चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं आमलक के ऊपर कलश कहाँ है। तो देखिए श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में निर्मित श्री राम मंदिर में ये आमलक है और इस आमलक के ऊपर ये यहाँ पे आप कलश देख सकते हैं। ये है कलश। ये शिखर है, शिखर भी कौन सा है? रेखा प्रसाद वाला, उसके ऊपर ये आमलक है और आमलक के ऊपर ये कलश है। ये तीनों की तीनों विशेषताएं जो हैं वो नागर शैली के मंदिर की विशेषताएं हैं। चलिए छठी विशेषता क्या होती है? छठी विशेषता होती है पताका या ध्वज। पताका या ध्वज, एक बड़े आकार का झंड की पताका या ध्वज मंदिर के ऊपर लगी होती है। नागर शैली के मंदिरों में ये सीधी जो है कलश के ऊपर भी हो सकती है या साइड से भी, शिखर के साइड में भी, आमलक के साइड में भी ये लगी हुई हो सकती है, शिखर के साइड में भी लगी हुई हो सकती है या कलश के ऊपर भी हो सकती है। लेकिन एक पताका, बड़े आकार की पताका नागर शैली के नागर शैली के मंदिरों के ऊपर होती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए ये कलश के ऊपर यहाँ पर एक पताका लगी हुई है, ध्वज लगा हुआ है। ये नागर शैली के मंदिरों की विशेषता है। श्री राम मंदिर में भी आप देख सकते हैं कि ये जो ये जो आमलक है, इस आमलक के ऊपर ये पताका यहाँ पर फहरा रही है, ये पताका लगी हुई है, ठीक है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि ये मंदिर जो श्री राम मंदिर है अयोध्या में नवनिर्मित है, ये नागर शैली का मंदिर क्यों है, क्योंकि इसकी विशेषताएं जो है वो नागर शैली की सभी विशेषताओं को फुलफिल कर रही हैं। चलिए आगे देखते हैं और क्या विशेषताएं हो सकती हैं। सातवीं विशेषता होती है मंडप। मंडप होते हैं। देखिए मंडप क्या होता है, मुख्य जो गर्भगृह है, गर्भगृह के चारों तरफ छोटे-छोटे आकार के बरामदे नुमा संरचना होती है और ये बरामदे नुमा संरचना जो है वो स्तंभों पर, पिलर पर बनाई जाती है। यानी ये मुख्य गर्भगृह हो गया, मुख्य कमरा हो गया गर्भगृह, जहाँ पर भगवान की या मुख्य देवता की प्राण प्रतिष्ठा है, उसके चारों तरफ या उसके सामने, उसके दाएं बाएं क्या होगा, बरामदे नुमा संरचना होगी, वरांडा नुमा संरचना होगी। और इस बरामदे नुमा संरचना को बनाने के लिए पिलर का इस्तेमाल करा जाएगा। किसका? पिलर का, यानी स्तंभों का इस्तेमाल किया जाएगा। और इस, इस जो है मंडप के ऊपर भी छोटे-छोटे शिखर होते हैं, मंडप के ऊपर भी छोटे-छोटे शिखर होते हैं, तो इनको हम कहते हैं मंडप। मंडप जो होते हैं छोटे-छोटे बरामदे नुमा संरचना होती है, इनके ऊपर छोटे शिखर होते हैं और ये स्तंभों पर, पिलर पर बनाए जाते हैं। जैसे कि श्री राम मंदिर अयोध्या में जो है पांच मंडपों का निर्माण किया जा रहा है, ये देख सकते हैं, एक दो तीन चार और एक इसके उस तरफ होगा, पांच मंडपों का निर्माण किया जा रहा है। और ये मुख्य, ये छोटे-छोटे बरामदे नुमा संरचना है, इनका निर्माण आप देख सकते हैं पिलर के ऊपर किया गया है। और इस मंडप के ऊपर भी शिखरनुमा संरचना होती है, छोटी संरचना होती है, मुख्य शिखर से जो छोटी होती है वो सबसे ऊंचा शिखर ही होता है, उस शिखर से छोटे-छोटे शिखर इनके ऊपर भी होते हैं, मंडपों के ऊपर भी। तो श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में निर्मित जो मंदिर है उसमें कितने मंडप हैं, उसमें पांच मंडपों का निर्माण किया जा रहा है। और मंडप का निर्माण जो है वो स्तंभों के यानी पिलर के ऊपर किया जाता है। श्री राम मंदिर जो बन रहा है अयोध्या में, उसके अंदर कितने स्तंभ हैं, तो नौ सौ बयानवे पिलर हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके के ज्योग्राफी की दृष्टि से भी बोल सकते हैं आप, जनरल नॉलेज के हिसाब से आप याद रखिएगा। तीन सौ बयानवे स्तंभों के ऊपर, तीन सौ बयानवे पिलर के ऊपर इस मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। कितने, कितने पिलर हैं, तीन सौ बयानवे पिलर। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन पिलरों की संख्या जो है, इन स्तंभों की संख्या है तीन सौ बयानवे। मुख्य द्वार जो है श्री राम मंदिर का वो पूरब की तरफ है, पूरब की तरफ, पूरब दिशा की ओर मुख्य द्वार है। और जो है इस मंदिर में तीन मंजिला ये मंदिर है। जैसे मैंने आपको बताया पहले तो सबसे नीचे ये जो जगती या अधिष्ठान है ये वाला, ये साढ़े सोलह फीट का है, प्लस ये तीन मंजिला मंदिर है। हर एक मंजिल की ऊंचाई जो है बीस बीस फीट है, यानी बीस फीट बीस फीट बीस फीट साठ फीट ये हो गया, साढ़े सोलह फीट ये हो गया। और उसके बाद शिखर है। अगर हम कुल मंदिर की ऊंचाई की बात करें तो ये एक सौ इकसठ फीट ऊंचा मंदिर है जो निर्माणाधीन है, एक सौ इकसठ फीट इसकी ऊंचाई है। ये मैं फैक्ट बता रहा हूँ, पूछे जा सकते हैं। अगर हम बात करें लंबाई की तो मंदिर की कुल लंबाई तीन सौ अस्सी फीट है। मंदिर की कुल चौड़ाई जो है वो दो सौ पचास फीट है। तीन सौ बयानवे पिलर हैं और चवालीस दरवाजे हैं। इसके अंदर मंदिर के अंदर कितने दरवाजे हैं, चवालीस दरवाजे हैं। तीन तरफ से सीढ़ियाँ बनाई गई हैं मंदिर में पहुँचने के लिए, यानी जगती के ऊपर तीन तरफ से सीढ़ियों का निर्माण किया गया है। मंडपों की संख्या पाँच है, मैं आपको बता चुका हूँ। इसके अलावा द्रविड़ शैली की दो विशेषता इस मंदिर में है। एक तो इस मंदिर के बाहर चारों तरफ एक दीवार बनाई जा रही है, बाउंड्री वाल, सिक्योरिटी की दृष्टि से आप कह सकते हैं, उसको हम कहते हैं जगती। जगती नहीं, उसको कहते हैं गो, क्या कहते हैं, परकोटा, सॉरी परकोटा। तो जो श्री राम मंदिर है निर्माणाधीन अयोध्या में, उसके चारों तरफ जो है एक बाउंड्री वाल का निर्माण भी किया जाएगा। इसे आप मान लें कि यहाँ से एक बाउंड्री वाल का निर्माण किया जाएगा। और ये जो विशेषता है बाउंड्री वाल बनाने वाली, ये नागर शैली की विशेषता नहीं है, ये द्रविड़ शैली की विशेषता है। ये नागर शैली की विशेषता ना होकर द्रविड़ शैली की विशेषता है। और चारों तरफ जो बाउंड्री वाल बनाई जाती है उसे हम कहते हैं परकोटा। क्या कहते हैं? परकोटा। जैसे मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो देखिए, अगर ये मुख्य मंदिर है, मुख्य मंदिर के चारों तरफ जो ये दीवार बनाई जाएगी सिक्योरिटी की दृष्टि से, इसे कहेंगे परकोटा, जो कि नागर शैली की विशेषता ना होके द्राविड़ शैली की विशेषता है। ठीक है, परकोटा आप समझ गए। ये सीधे आपसे शब्द पूछे जाते हैं कि आमलक क्या है, शिखर क्या है, परकोटा किसे कहते हैं। उसके बाद एक चीज़ और यहाँ पे बनाई जाएगी गोपुरम। गोपुरम जो होता है, गोपुरम जो होता है वो भी जो है नागर शैली की विशेषता नहीं होती है, द्राविड़ शैली की विशेषता होती है। लेकिन अयोध्या में मंदिर जो बन रहा है श्री राम मंदिर, वहाँ पर गोपुरम का निर्माण किया जाएगा। गोपुरम क्या होता है, देखिए ये मुख्य मंदिर हो गया, उसके चारों तरफ परकोटा हो गया, और इस परकोटा के अंदर प्रवेश करने के लिए एक बहुत बड़ा विशाल दरवाज़ा बनाया जाता है। मंदिर के अंदर पहुंचने के लिए परकोटा के बाहर ही विशाल दरवाज़ा बनाया जाता है, जिसे हम कहते हैं गोपुरम। इससे होकर ही आप मंदिर के अंदर पहुंच पाएंगे। तो गोपुरम का, गोपुरम का निर्माण भी किया जाएगा। गोपुरम मुख्य दरवाज़ा है जो कि बड़े, काफ़ी बड़े आकार का होता है और ये द्राविड़ शैली की विशेषताएं हैं। तो द्राविड़ शैली की दो विशेषताएं हम इस मंदिर में देख पा रहे हैं। कौन सी, जो कि आपको इस फोटो में नहीं दिखाई देंगी, कौन सी, इसके चारों तरफ जो है बाउंड्री वाल का निर्माण किया जाएगा जिसे कहते हैं परकोटा, और उसके, उस बाउंड्री वाल से अंदर आने के लिए एक बहुत बड़े गेट का निर्माण किया जाएगा जिसे कहते हैं गोपुरम। ये दोनों जो हैं किसकी विशेषताएं हैं, ये द्राविड़ शैली की विशेषताएं हैं। चलिए, एक चीज़ होती है पंचायतन शैली। क्या होती है? पंचायतन शैली। तो श्री राम मंदिर जो बन रहा है अयोध्या में, उसमें उसे बनाने में पंचायतन शैली का भी उपयोग किया जा रहा है। पंचायतन शैली क्या होती है, देखिए एक चौकोर सर, चौकोर जो हमारी परकोटा हमने बनाया, परकोटा, ये मान लीजिए मुख्य मंदिर है। इस मुख्य मंदिर के चारों तरफ ये बाउंड्री वाल है और इस बाउंड्री वाल के चार को, चारों कोनों में चार और दूसरे मंदिरों का निर्माण किया जाएगा। ये मुख्य मंदिर है, जैसे आप अयोध्या में समझे तो श्री राम मंदिर, और इसके चारों कोनों पर, परकोटा के चारों कोनों पर चार अलग-अलग मंदिरों का निर्माण किया जाएगा। तो मंदिरों की संख्या हो गई एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसे कहते हैं पंचायतन शैली। पांच मंदिर यहाँ पे होते हैं। चार मंदिर कौन से हैं ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एक है सूर्य मंदिर, दूसरा है शिव शंकर भगवान का मंदिर, तीसरा है भगवती माता का मंदिर और चौथा है गणेश जी का मंदिर। चार मंदिर कौन से हो गए यहाँ पर? गणेश जी का मंदिर, माता भगवती का मंदिर, शंकर भगवान का मंदिर, सूर्य देव का मंदिर और मुख्य मंदिर तो श्री राम जी का मंदिर है ही। तो पांच मंदिर हैं, इसलिए इसको पंचायतन शैली भी कहा जाता है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि श्री राम मंदिर जो नवनिर्मित है अयोध्या में, वो किस तरह से द्रविड़ शैली का मंदिर है और उस किस तरह से नागर शैली में बनने वाला मंदिर है और उसमें द्रविड़ शैली की भी कौन-कौन सी विशेषताओं को लिया गया है। आई होप वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली वीडियो में, तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए दूसरों के साथ। जय हिंद, जय भारत।